सोनबाबा उत्सव शनिवार 11 मार्च को nagpur ग्रामीण तालुका के लावा में रंगपंचमी के उत्सव में बड़े ही उत्साह के साथ मनाया गया। इस बार हुकरे हुकरे की आवाज से पूरा झाल का गूंज उठा। ये आयोजन स्थानीय सोन बाबा उत्सव समिति द्वारा पिछले 300 वर्षों से किया जा रहा है, लेकिन पिछले दो वर्षों से corona प्रतिबंधों के कारण यात्रा पूरी नहीं हो पाई है। इस त्योहार को महत्व दिया जाता है। लावा में सोनबा बाबा का एक प्राचीन मंदिर है और होली दहन के दूसरे ही दिन मंदिर में धूली वंदना घाट की स्थापना की जाती है। बुजुर्ग माधवराव गोरले पिछले कई सालों से इस परंपरा को निभा रहे हैं, लेकिन इस साल उनके उत्तराधिकारी जीवन उर्फ कोका जी गोरले ने इस साल जिम्मेदारी संभाली है। पिछली परंपरा के अनुसार शनिवार को रंगपंचमी पर पांच बैलगाड़ियों को एक साथ बांधा जाता था और 100 से 150 श्रद्धालुओं को लेकर पहले बैलगाड़ी पर खुद कोका जी गोरले बाबा खड़े होते थे। सोन बाबा उत्सव समिति के अध्यक्ष गणेश पटेल हिरनवार, सरपंच ज्योत्सना नितनवारे, पूर्व जिला परिषद सदस्य सुजीत तिनवरे, उप सरपंच रोबिन शैलारे, पूर्व ग्राम पंचायत सरपंच महेश चोखांद्रे, पूर्व सदस्य पांडुरंग बोरकर, मनोज तभाने, साधना वानखेड़े, सुशीला ढोक, राजन हिरनवार, मारेश्वर गोरले, मारेश्वर वर्थी, देवानंद गोरले उपस्थित रहे। कार्यक्रम की सफलता के लिए भारत नितनवारे, प्रकाश डवरे, दत्तू पैठनकर, बबन वानखेड़े, वंडू धोने, रामेश्वर धावले, हर्षल वानखेड़े, अशोक वानखेड़े, मनोज तभाने, बंधु ढोने, उमेश फुलजेले, अमित वानखेड़े, राजेंद्र वराठे, सुरेश धवले, दत्तू, मंगेश खोरगड़े, शेषराव गोरले, मनोज गोरले, प्रीतम वानखेड़े, सूरज वानखेड़े, नितिन गोरले, यादव इंगले, गणेश इंगले, चेतन गोरले, राहुल वानखेड़े, शुभम गोरले, राहुल पोहनकर, उमाकांत पोहनकर, तुकाराम बोरकर, प्रशांत बोनकर, दिवाकर बोरकर, बाबा धवले, मानिक वानखेड़े व अन्य ने सहायता की। Bureau report, BCN news.